Let's do question number 29th of XI 7E. Question number 29th is the length of the diagonals of the rhombus R. हमें rhombus की diagonals दे रखें 40 cm and 42 cm. और हमें क्या कहा है? Find the length of each side of the rhombus. और हमें सारी sides rhombus की निकालनी है. तो कैसे करेंगे? रॉंबस बना लेते हैं अपना. और हमें diagonals दे रखें हैं. कितनी दे रखें हैं diagonals? 40 and 42 cm. तो मान लीजे अगर ये 40 cm है. और ये 42 cm है. तो हमें length निकालनी है. A, B, B, C या C, D या D, A ये length निकालनी है rhombus की. तो हमें जो जो दे रखें हैं वो वो लिख लेते हैं और जहां intersect करनी हैं मैंने उसको O point ले लिया. तो A, C दे रखें हमें 40 cm और B, D दे रखें हमें 42 cm. और हमें पता है, as in rhombus, diagonals, divide each other equally, एक दूसरे को equally divide करती हैं. and make 90 degree angle, 90 degree angle और 90 degree का angle बनाती हैं. तो इसका मतलब ये सारे क्या हो गएं? 90 degree angle हो गएं. तो इसका मतलब angle AOB कहें, या angle BOC कहें, या angle COD कहें, या angle DOA कहें. सब कितना हो गया? 90 degree का हो गया. अब हमने कहा कि आपस में equally divide करती हैं. तो इसका मतलब OA equals to OC हो गया. जो की कैसे निकलेगा? AC का आधा कर देंगे. तो that means 40 का आधा, 20 cm आ गया. इसी तरीके से O B OD के equal हो गया. जो कैसे निकलेगा? BD का आधा करके. That means 42 का आधा. 21 cm हो गया. अब क्योंकि हमें लेंथ निकालनी है, सारी sides equal होती हैं. और सभी triangles 90 degree का angle बनाते हैं. तो कोई साभी triangle ले सकते हैं. तो मैं AOB ले ले रहे हूँ. तो in triangle AOB right-angled at O. Right-angled at O. तो हम Python और इस theorem यूज़ कर सकते हैं. क्योंकि right-angled triangle है. तो using Pythagoras theorem. Pythagoras theorem यूज़ कर लेंगे. तो Pythagoras theorem यूज़ करेंगे AOB triangle में. तो longest side का है? AB. तो AB square is equals to other two sides का square. तो यह अग है. OA square plus OB square. AB क्या है? Length है हमारी. rhombus की. तो उसको निकाल ले हैं. तो OA कितना है हमारा? OA है 20. OA कितना है? 20 cm. और OB कितना है? 21 cm. तो हमने रखा 20 का whole square. प्लस 21 का whole square. तो 20 का square होता है 400. और 21 का square होता है 441. यह हम अपनी past classes में याद कर चुके हैं. तो total कितना हो गया? 841. तो A भी कितना हो गया? square root of 841. तो चलिए. division method से 841 का square root निकालते हैं. तो यह कितना है? 2 2s अ 4. तो यह आए 4 41. 2 प्लस 2 इस 4. now 49 9 जा देखें. 9 9 जा 81. 36, 37, 38, 39, 40, 44. यह मैं already 7th 8 में कर आच चुकी हूँ. तो प्लीज वहाँ से जरूर देखें कि कैसी किया है? तो यह हमें पता चल गया कि 841 किसका square root है? 29 का. तो 29 cm तो हमें पता है A B कहें, या B C कहें, या C D कहें, या D A कहें. सारी length rhombus की equal होती हैं, जो किया गई है 29 cm ता answer.